आज की क्लास में हम फेदर का डेवलपमेंट पढ़ेंगे। बर्ड्स में फेदर उसी प्रकार से स्किन से बाहर निकलता है जिस प्रकार से मैमल्स में हेयर और रेप्टाइल्स में स्केल्स स्किन से बाहर आते हैं। सबसे पहले हम डाउन फेदर का डेवलपमेंट पढ़ेंगे। फिफ्थ या सिक्स्थ डे इंक्यूबेशन के फिफ्थ या सिक्स्थ डे में जो एम्ब्रियो की जो डेलिकेट स्किन होती है, सेमी ट्रांसपेरेंट और डेलिकेट स्किन, उसमें से एक छोटा सा उभार दिखाई देता है जिसे डर्मल पेपिला कहते हैं। ये छोटा सा स्किन पे उभार दिखाई देता है जिसे डर्मल पेपिला कहते हैं। ये जो डर्मल पेपिला होता है, ये जो एपिडर्मिस होती है उसके नीचे डर्मल सेल्स के इकट्ठा होने की वजह से ये होता है और धीरे धीरे जब ये बढ़ता है डर्मल पेपिला, या हम इसको फेदर पेपिला भी कहते हैं, तो वो एक कोन का शेप ले लेता है और कोन का जो अपेक्स होता है वो बैकवर्डली डायरेक्टेड रहता है। धीरे धीरे जो फेदर पेपिला होता है उसका ये बेस सिंक होता है, सिंक होने लगता है और ये बाद में सिंक होकर ये फेदर फॉलिकल बना लेता है और ग्रेजुअली जैसे जैसे सिंक होता जाता है वैसे वैसे ये फेदर फॉलिकल में से ये जो फेदर जिसे हम कहते हैं, पहले हमने इसको ये फेदर पेपिला कहा, ये कोन के आकार का जब हो जाता है और ये धीरे धीरे ये बेस का सिंक होने लग जाता है तो ये फेदर फॉलिकल बन जाता है। और बाद में क्या होता है, जैसे जैसे इसकी ग्रोथ फेदर फॉलिकल की होती है तो इस बेस में से जो फेदर फॉलिकल में से ये बाहर निकलता है और इसको हम फेदर जर्म कहते हैं। यहाँ पर हम देखें तो इस पिक्चर में अगर आप देखें तो एपिडर्मिस की जो लेयर्स आपको दिखाई दे रही हैं वो स्ट्रेटम कॉर्नियम है और स्ट्रेटम मैल्पिगी है। तो फेदर जर्म जो होता है उसमें इसी प्रकार से दो लेयर्स होंगी, stratum corneum and stratum Malpighi. तो जो मैल्पिगियन लेयर होती है ये फेदर जर्म की, ये जो होती है ये बहुत सारी या सीरीज में वर्टिकल रिजेस में कन्वर्ट हो जाती है। वर्टिकल रिजेस में ये कॉलर है और इस कॉलर में से जो यहाँ आप देख सकते हैं मेल्पिगियन कॉलर, इसमें से ये vertical ridges, series of vertical ridges ये निकलती हैं। और ये वर्टिकल रिजेस जो होती हैं ये पैरेलल आप देख सकते हैं, almost they are of the same size. ये बाद में स्प्लिट होकर ये बार्ब्स बनाते हैं। जिस तरीके से आप ये देख सकते हैं ये बार्ब्स होते हैं, ऑलमोस्ट एक ही साइज़ के ये होती हैं। तो यहाँ पर आप इसका ये देख सकते हैं, ये स्प्लिटिंग है मेल्पिगियन लेयर की, और ये जो होती हैं वर्टिकल रिजेस इससे कॉलर से यहाँ से मेल्पिगियन लेयर की ये बनती हैं। जो स्ट्रेटम कॉर्नियम होती है ये इसके बाहर लगी हुई होती है और ये एक मोरलेस ट्रांसफर ट्रांसपेरेंट लेयर होती है और ये इसका पेरिडर्म बनाती है। इसके बाद आप देखें जो मेल्पिगियन रिजेस बनती हैं ये डिस्टल एंड पर बनती हैं और उसका लोअर एंड जो होता है वो मोस्टली हम देखें थिक होता है और ये इंटैक्ट रहता है। ये नीचे आप देखें तो ये जो ये है कि in it remains intact with the feather germ, feather germ से ये इंटैक्ट है अगर आप देख सकते हैं। तो इस ये जो है इसको हम ये आगे जाकर इसका क्विल बनाता है फेदर का। दूसरे आप central hollow region feather germ का जो होता है उसके अंदर nerve fibres, blood vessels, nutritive cells nutri जो होते हैं वो इसमें एंटर करते हैं डर्मिस से। इसके इसके अलावा इसमें पिगमेंट सेल्स भी होते हैं। तो ये इसका जो होता है ये आप कहें ये न्यूट्रिटिव सब्सटेंसेस इससे इसमें अंदर जाते हैं। तो ये हम देख सकते हैं इसमें डर्मल मास है, सेंट्रल डर्मल डर्मल मास जो इसमें हम देख सकते हैं ग्रोइंग फेदर को न्यूट्रिशन ये प्रोवाइड करता है। तो इसके बाद हम देखते हैं कि जैसे जैसे ये जो होता है फेदर जर्म हम जिसे कहें ये बढ़ता है, वैसे वैसे ये एक्सपेंड भी होता है और बढ़ता भी है। तो उसकी जो ग्रोथ होती है इसको हम फेदर पल्प कहते हैं, जो सेंटर में बनता है वो फेदर पल्प होता है जो न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है। तो जैसे जैसे फेदर जर्म बढ़ता है वैसे वैसे जैसे जैसे ग्रोथ होती है उसकी वैसे वैसे क्या होता है ये लंबा होता चला जाता है और इसकी जो सिलेंड्रिकल शीथ जो होती है, जो हम जिसे पेरिडर्म कहते हैं, वो ब्रेक हो जाती है।
ये और पेरिडर्म जब ब्रेक होती है तो ये जो होते हैं, जो मेल्पिगियन रिजेस थी, ये अलग हो जाती हैं और ये बार्ब्स बना लेते हैं। बार्ब्स की सेकेंडरी स्प्लिटिंग से ये बार्ब्यूल्स बनते हैं। बार्ब्स हैं और सेकेंडरी स्प्लिटिंग से ये बार्ब्यूल्स बन जाते हैं। तो यहाँ पर हम देखें तो ये जो है डाउन फेदर का डेवलपमेंट हमने यहाँ देखा और आप देख सकते हैं ये बार्ब्स जो हैं ऑलमोस्ट इनकी लेंथ जो होती है सेम लेवल पर होते हैं और इनकी लेंथ भी लगभग बराबर ही होती है बार्ब्स की लेंथ। आगे हम इसमें down feather sorry counter feathers का डेवलपमेंट पढ़ेंगे। तो काउंटर फेदर्स का डेवलपमेंट ये हम देखें तो ये पूरा का पूरा फेदर जर्म स्टेज तक ये डाउन फेदर्स की तरह ही होता है। सिर्फ डिफरेंस आता है यहाँ पर जो मेल्पिगियन रिजेस होती हैं वो काउंटर फेदर्स में जो मेल्पिगियन रिजेस जो होती हैं वो एक साइज़ की नहीं होती हैं। इसमें मेल्पिगियन रिजेस आप देख सकते हैं almost they are of the same size, पर यहाँ मेल्पिगियन रिजेस जो होती हैं वो एक साइज़ की नहीं होती हैं। ये इसमें अंतर है। इसका, इसमें क्या होता है, मेल्पिगियन लेयर्स जो होते हैं ये सेम साइज़ की सभी नहीं होने का कारण क्या है कि जो मेल, जो कॉलर होता है मेल्पिगियन कॉलर, इसका जो डॉर्सल सरफेस होता है उसकी सेंटर की जो दो, जो सेंटर के जो मेल्पिगियन रिजेस जो होती हैं वो फ्यूज़ हो, हो जाती हैं और फ्यूज़ होकर ये रैचेस बनाती हैं। और जैसे जैसे ये रैचेस ग्रो होती है आप देख सकते हैं इसकी ग्रोथ हो रही है लगातार, ये देखते हैं डिफरेंशियल ग्रोथ होती है in comparison to the other Malpighian ridges. जो सेंट्रल दो रिजेस फ्यूज़ होती हैं डॉर्सल सरफेस की, उनकी डिफरेंशियल ग्रोथ होती है और बाकी दो रिजेस से अधिक ये ग्रो करती हैं, रैचेस बनाती हैं। और जैसे जैसे इसकी ग्रोथ होती है वैसे वैसे जो नेबरिंग जो रिजेस होती हैं वो ऊपर आती जाती हैं और इनकी पोजीशन ये होती है लेटरल हो जाती है इस पर, रैचेस पर ये लेटरली इनकी पोजीशन आती जाती है और आप देख सकते हैं कि ये लेटरली आती जाती है। इसी प्रकार से वेंट्रल सरफेस पर भी जो सेंटर कॉलर में कॉलर जो होता है उसके सेंटर की दो रिजेस होती हैं वो फ्यूज़ होकर आफ्टर शेफ्ट आफ्टर शाफ्ट या हम कहते हैं हाइपोरैचेस ये बनाती हैं। तो यहाँ पर ये इसका इस तरीके से होता है। अब आप एक जो है कि जो ये लाइन ऑफ फ्यूजन होती है, डॉर्सल सरफेस पर जो रिजेस का फ्यूजन है या वेंट्रल सरफेस पर जो रिजेस का फ्यूजन होता है, तो इसकी लाइन ऑफ फ्यूजन जो है वो कंप्लीटेड जो फेदर होता है उसमें हम अम्बलाइकस के फॉर्म में देख सकते हैं। जैसे कि लोअर अम्बलाइकस है और ये अपर अम्बलाइकस है जो आफ्टर शेफ्ट का वेंट्रल सरफेस पर जो फ्यूजन होता है, उसका लाइन ऑफ फ्यूजन जो रिजिस का है वो बताता है, और ये डॉर्सल सरफेस पर। तो ये आफ्टर शेफ्ट और ये पर ये लो अपर अम्बलाइकस और ये लोअर अम्बलाइकस के फॉर्म में हम देख सकते हैं। तो जैसे जैसे हम देखते हैं फेदर्स जो होते हैं, जो इनकी बोल्टिंग होती है, बर्ड्स ओल्ड फेदर्स को गिराती हैं और फिर नए फेदर्स उनमें बनते हैं। तो जो इसके अंदर जो डर्मल पैपिला होता है उससे ये नए नए फेदर्स बनते रहते हैं और पुराने फेदर्स गिरते रहते हैं। तो ये बर्ड्स में फेदर्स का हमने आज डेवलपमेंट पढ़ा है। इसी प्रकार से जो पिगमेंट सेल्स होते हैं उनसे जो मैंने बताया है कि जो फेदर पल्प होता है उसके थ्रू पिगमेंट सेल्स भी जाते हैं, ग्रोइंग फेदर में जाते हैं, न्यूट्रिटिव सब्सटेंसेस सप्लाई होते हैं, वहाँ से ब्लड ब्लड सप्लाई होता है। तो ये पिगमेंट्स जो हैं, पिगमेंट्स डिपोजिशन इनमें होता है और डिफरेंट कलर के पिगमेंट्स होते हैं फेदर्स पे जो आप देख सकते हैं, जो इनमें जो पल्प होता है उसके द्वारा पहुंचते हैं। और ये कलर्स जो होते हैं धीरे धीरे कई बार फेड भी हो जाते हैं और लाइफ टाइम में ये कई बार डीकलराइज भी होता है फेदर्स का कलर। तो नेक्स्ट क्लास में हम आ, आ, दूसरा टॉपिक कोई पढ़ेंगे और आ, आज मैंने आपको डेवलपमेंट फेदर्स का पढ़ाया है, डाउन फेदर्स और काउंटर फेदर्स।